Hello friends, welcome to Learn Geography. हम लोग आज फिर से लोकल विंड्स को पढ़ने वाले हैं। शुष्क पवन जो है, शुष्क स्थानीय पवनों के बारे में। इससे पहले हमने और तीन वीडियो अपलोड किया है इससे रिलेटेड। आप वहाँ मैं मेरे डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक पे देख सकते हैं, वहाँ मैंने उसका लिंक डाल दिया है। आज हम लोग इसी को कंटिन्यू करते हैं कि और कौन कौन से शुष्क स्थानीय पवन हैं जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पॉर्टेंट होते हैं और NET के एग्ज़ाम में इससे एक या दो क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाते हैं। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला जो है गर्म और शुष्क स्थानीय पवन, वो है सिरक्को। सिरक्को क्या है? सिरक्को सहारा डेजर्ट से मेडिटेरेनियन सी यानी भूमध्य रेखा के भूमध्य सागर की तरफ चलने वाली एक गर्म और शुष्क स्थानीय पवन है। ये पवन जो है, ये हवा जो है, ये शुष्क भी होती है और धूल भरी आंधी की तरह चलती है। ये कभी कभी इसमें इतने धूल होते हैं कि जिस जगह पर ये पहुंचती है वहाँ पर विजिबिलिटी जो है वो ख़त्म हो जाती है। ये इटली और स्पेन में इन करती है। सहारा डेजर्ट से ये मेडिटेरेनियन सी की तरफ होते हुए इटली और स्पेन में पहुंचती है। जब कभी कभी ये इटली में पहुंचती है तो वो उससे पहले रूम सागर के ऊपर से गुजरती है। जब रूम सागर के ऊपर से गुजरती है तो अपने साथ कुछ आर्द्रता को ले लेती है। इसके कारण उस वो इटली के कुछ भागों में हल्की फुल्की वर्षा करती है। लेकिन मैंने बताया कि इसके साथ बहुत सारे रेत कण भी होते हैं और ये जो कण होते हैं रेत के, उनका रंग लाल होता है। तो जब कभी ये इटली के कुछ भागों में वर्षा करती है तो ऐसा लगता है जैसे कि ब्लड रेन हो रही है, जिसे रक्त वर्षा कहते हैं। एटलस माउंटेन से उत, के उत्तरी ढाल के सहारे जब ये नीचे उतरती है तो और भी शुष्क और गर्म हो जाती है। ये सालों भर चलने वाली यानी वर्ष भर चलने वाली सहारा के मरुस्थल में गर्म स्थानीय पवन है। इसके अलावा ये हवा जो है, सिरक्को जो है, इसको अलग अलग नाम से अफ्रीका के कुछ स्थानों पे पुकारा जाता है। जैसे खमसिन, मिस्र में इसको खमसिन कहते हैं। लीबिया में इसको गिबली के नाम से पुकारा जाता है। टूनिशिया में इसको चिली कहते हैं। ये सिरक्को को ही अग्रवर्ती भाग है, यानी सिरक्को आगे बढ़ते हुए जब इन स्थानों पर पहुंचती है तो इस इस नाम से इसको पुकारते हैं। इसके अलावा दूसरा जो है स्थानीय पवन वो है हरमट्टन। हरमट्टन जो है वो भी सहारा के मरुस्थल में ही बहने वाली एक शुष्क स्थानीय पवन है। लेकिन क्या ये जो है सहारा के पूर्वी भाग में उत्तर पूर्व तथा पूर्व शुष्क गर्म पवन है। उत्तरी पूर्वी भाग में बहती है और उत्तर पूर्व से चलते हुए पूर्व से पश्चिम की तरफ बढ़ती जाती है। जिस समय ये हरमट्टन हवा चलती है उस समय अफ्रीका के पश्चिमी तट जो होते हैं, जहाँ गिनी के तट वगैरह स्थित है, वहाँ आर्द्रता बहुत ज़्यादा होती है और गर्मी भी। अधिक गर्मी और अधिक आर्द्रता जो है जो ह्यूमन बॉडी पर बहुत ही बुरा इफेक्ट डालती है, जिससे तरह तरह की बीमारियाँ पैदा होती है। जब हरमट्टन जो है सहारा के पूर्वी भाग से होते हुए पश्चिम की तरफ बढ़ता है तो ये बिल्कुल ही शुष्क यानी कि ड्राई होता है। और ये ड्राई पवन जब गिनी के तट पर पहुंचता है तो लोगों को उस आर्द्रता से राहत मिलती है और बहुत सारी बीमारियां वहां से हटने लगती है। इसी कारण गिनी के तट पर इसको डॉक्टर कहते हैं। ये जो है ये डॉक्टर विंड कहलाती है गिनी के तट पर। ये बहुत ही तेज़ गति से चलने वाली हवा है और इसके ये भी धूल भरी आंधी ही होती है। जब ये जिस इलाके में या जिस एरियाज में पहुंचती है वहाँ की विजिबिलिटी जो है वो ख़त्म हो जाती है। इसके अलावा नेक्स्ट है सिमूम। सिमूम भी एक गर्म स्थानीय पवन है जो कि अरब सागर में चलने वाली है। लू उत्तर भारत के मैदानी भाग में गर्मी के मौसम में ग्रीष्म ऋतु में जो गर्म स्थानीय पवन चलती है उसको लू कहते हैं। इसके अलावा brickfielder ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया प्रांत में, ऑस्ट्रेलिया जो है उसके विक्टोरिया प्रांत में brickfielder नाम से गर्म स्थानीय पवन चलती है। ऐसे ही संयुक्त राज्य अमेरिका में ऐसे ही गर्म स्थानीय पवन को ब्लैकरोलर कहते हैं। इसके अलावा मेसोपोटामिया और फारस की खाड़ी में चलने वाली जो गर्म स्थानीय पवन है उसको शामल कहते हैं। इसके साथ ही न्यूजीलैंड में जो गर्म स्थानीय पवन चलती है उसको नारवेस्टर कहते हैं। तो हम लोगों ने आज गर्म एवं शुष्क स्थानीय पवन को समझा। पवन का चैप्टर खत्म होने वाला है, इसमें कुछ और सिर्फ ये बचा है कि कुछ ये गर्म स्थानीय पवन थी, अब जो बचा हुआ पार्ट है वो है कि ठंडी स्थानीय पवन यानी जो कोल्ड विंड है, जो local wind है वो कौन कौन सी है। तो फिर इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में समझते हैं। तब तक इसको समझते रहिए और इसको याद कीजिए क्योंकि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट है। एक या दो क्वेश्चन NET में ज़रूर आते हैं, चाहे वो जिस टाइप से भी आए। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।